मानिया, आजहादी के लिए जीने मरने वाले लोगों ने जो सपनी देखे थे, उन सपनों के प्रकाश में और हजारों साल की भारत की महान परंपरा को संजोय हुए, हमारे सम्विधान निर्माताओं ने हमें सम्विधान दिया, सैकड़ों वर्षों की गुलामी ने भारत को अनेक मुसिबतों में जौंग दिया था, किसी यूग में सोने की चीडिया कहा जाने वाला भारत, गरीबी, भुखमरी, बिमारी से जूज रहा था, इस पुष्ट भूमी में, देश को आगे बढ़ाने में, सम्विधान हमेशा हमारी मदद करता रहा है, लेकिन आज, दुनिया के अन्य देशों की तुलना में देखें, तो जो देश, भारत के करीब-करीब साथ ही आजाद हुए, वो आज, हमसे काफी आगे है, यानि, अभी बहुत कुछ किया जाना बाकी है, हमें मिलकर लक्स तक पहुँचना है, हम सभी जानते हैं, हमारे सम्विधान में इंक्लूजन पर कितना जोड़ दिया गया है, लेकिन ये भी सच्चाई रही है, कि आजादी के इतने दशक और बाद भी, बड़ी संख्या में, देश के लोग, एक्सलूजन को भोगने के लिए मजबूर रहे हैं, वो करोड़ों लोग, जिनके घरों में सौचालाई तक नहीं था, वो करोड़ों लोग जो बिजली के अभाओं में अंधरे में अपनी जिन्दगी बिता रहे थे, वो करोड़ों लोग, जिवन के सबसे बड़ा संगर्श, घर के लिए थोड़ा सा पानी जुटाना था, उनकी तकलीप, उनका दर्द समझ कर, उनका जिवन आसान बनाने के लिए, खुद को खपा देना, मैं सम्विधान का असली सम्मान मानता हूँ, और इसलिए, आज मिज़े संतोष है, कि देश में सम्विधान की इस मूल भावना के अनुरूप, एक्स्लूजन को, इंक्लूजन में बदलने का भईरत व्यानतेजी से चल रहा है, और इसका जो सबसे बड़ा लाव क्या हुआ है, यह भी हमें समझना होगा, जिन दो करोड से अधिक गरीबों को, आज अपना पका घर मिला है, जिन आठ करोड से अधिक गरीब परिवारों को, उजवला योजना के तहट मुप्त गैस कनेक्शन मिला है, जिन पचांस करोड से अधिक गरीबों को बड़े से बड़े अस्पताल में, पांच लाख रुपे तक का मुप्त इलाज सुनिश्चित हुआ है, जिन करोडों गरीबों की पहली बार भीमा और पैंसन जैसी बुनियादी सुविधाय मिली है, उन गरीबों के जीवन की संबल बनी है, इसी कोरोना काल में, पिछले कई महिनों से, असी करोड से अधिक लोगों को मुप्त अनाज सुनिश्चित किया जा रहा है, प्रदान मंत्री गरीब के लियाण अन्य योजना पर सरकार, दो लाग साथ हजार करोड रुपे से अधिक खर्च करके, गरीबों को मुप्त अनाज दे रही है, अभी कल ही हमने इस जोजना को अगले मार्च मार्च महिने तक के लिए बढ़ा दिया है, हमारे जो डारेक्टिव प्रिंशिपल्स हैं, वो कहते हैं, citizens, men and women, equally have the right to an adequate means of livelihood, वो इसी भावना का ही तो प्रतिवीम है, आप सभी ये मानेंगे, कि जब देश का सामान्य मान भी, देश का गरी विकास की मुख्य धाना से जुड़ता है, जब उसे equality और equal opportunity मिलती है, तो उसकी दुनिया पूरी तरह बदल जाती है, जब रेहडी, ठेले, पट्री वाले भी बैंक क्रेडिक की विवस्था से जुड़ता है, तो उसको राष्ट निर्मान में भागीदारी का एसास होता है, जब दिव्यांगों को, उनको ध्यान में रखते हुए, पब्लिक प्लेसिस, पब्लिक ट्रांस्पोर्ट और दूसरी सुविदाओं का निर्मान होता है, जब उन्हें आज हदी के सत्तर साल बाद पहली बार common sign language मिलती है, तो उनमें आत्मविश्वास जगता है, जब ट्रांस्जेंडर को कानूनी सोनक्षन मिलता है, ट्रांस्जेंडर को पद्मव पुरसकार मिलते हैं, तो उनकी भी समाज पर समीधान पर आस्ता और मजबूत होती है, जब तीन तलाग जैसी कूरिती के विरूत कड़ा कानून बनता है तो उन बहन बेटियों का समिधान पर बरोसा और ससकत होता है जो हर तरह से नाउमीद हो चुकी थी